हेलो फ्रेंड्स, आज पुरुषोत्तम मास का तेरहवा दिन है और शक्कर और हनी मध के दान का बहुत महत्व है। तो हम शक्कर के बताशे बनाएँगे। बताशे मार्केट में भी मिलते हैं, बट हम घर पे भी बना सकते हैं। तो क्यों नहीं पूजा के लिए जब हम प्रसाद बना सकते हैं घर पे तो बताशे भी बनाएँगे। तो बहुत ही आसानी से सिर्फ़ पाँच मिनट में आप बताशे बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। एक कटोरी मैंने शक्कर ली है, नॉर्मल हमारी घर की शक्कर ली है और एक थोड़ी सी ऐसी पतीली ली है और उसमें देखो आधी कटोरी से भी कम मैंने पानी इस्तेमाल किया है। आप आधी कटोरी पानी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर आधी कटोरी से ज़्यादा पानी इस्तेमाल नहीं करें। हमको उतना ही पानी चाहिए जितने में हमारी शक्कर से पिघलना है हमको, क्योंकि हम ज़्यादा पानी यूज़ करेंगे तो हमको ज़्यादा देर उसको कुक करना पड़ेगा, ठीक है। तो हमको इसको मेल्ट करना है, जैसे कि आपको वीडियो में दिख रहा है, चलाते हुए, हाँ, म्हणजे फ्लेम मीडियम स्लो जैसी भी हो उसको चलाते हुए आपको, मेरी अभी फ्लेम जो है वो मीडियम है, देखिए। फिर थोड़ी देर के बाद ऐसे बबल्स आने लगते हैं। अभी शक्कर हल्की पिघली नहीं है, पर हम बता रहे हैं आपको कि चाशनी नहीं बनानी है, ठीक है। चाशनी बनी तो भी आप चेक करो तो वो दो तार, तीन तार, चार तार, पाँच तार की भी बनती है, पर अभी हमको चाशनी का कोई लेना देना नहीं है। देखिए ऐसे बबल्स आने लग गए हैं अभी। जब आपकी चाशनी पिघलने लगती है और एक टाइम आता है कि चाशनी जो वाइट कलर है उसका वो ट्रांसपेरेंस में बदलने लगता है, उसी समय आपको क्या करना है, इनो पाउडर लेना है, एक से दो पिंच। देखिए आपको चम्मच में दिख रहा है, दो पिंच इनो पाउडर लिया और उसको हमको डालना है। अब जो प्रोसेस है वो फास्ट होने वाली है, क्योंकि अब इनो पाउडर डालने के बाद देखिए इसके अंदर बबल्स आ रहे हैं और ये फेस फेस तैयार हो रहा है। अधिक मास में वैसे भी जाली की चीज़ों का दान किया जाता है, तो बताशे और तो एकदम बढ़िया बनेंगे। अब हमने क्या किया, थोड़ा सा घी प्लेटफॉर्म पे लगा लिया। आप थाली में लगा सकते हो, आप बटर पेपर का इस्तेमाल कर सकते हो, कुछ भी कीजिए। अब प्रोसेस के लिए फ़ैन शुरू कर दीजिए, है तो आपके पास, तो ये हल्की सी चाशनी ठंडी हो जाएँगी। एकदम ट्रांसपेरेंस चाशनी रहेगी तो आपके बताशे अच्छे नहीं बनेंगे। देखिए वाइटिश चाशनी है अभी, और अब हम फटाफट से, अब चाशनी क्या होती है, गाढ़ी होने लगती है, तो आप हिलाते हुए उसके क्या कीजिए, फटाफट से बताशे चम्मच की सहायता से डाल दीजिए। छोटे बड़े आपको जैसे बताशे बनाने हैं, सपोज आपको कोई शेप के बताशे बनाने हैं तो आपको उसके लिए उसका शेप इस्तेमाल करना पड़ेगा। मैंने सिंपल से अभी फटाफट से गोल गोल बताशे, देखिए अभी ही चाशनी गाढ़ी हो गई है कि आपका जो घोल है वो गिर नहीं रहा है, इसलिए आपको जो भी प्रोसेस करनी है वो फास्ट करनी है, बाद वाली, ठीक है। जैसे हल्का वाइटनेस ज़्यादा आता है तो आपके बताशे अच्छे बनते हैं। देखिए इस तरीके से मैंने सारे बताशे फटाफट से डाल दिए। With in a minute, with in a minute आपके बताशे ठंडे हो जाएँगे। सिर्फ ये देखो, पहले जो डाले थे चार बताशे आपको दिख रहे हैं, वो थोड़े कैसे हैं, थोड़े से ट्रांसपेरेंट है, तो उसको सूखने को टाइम लगेगा, बट ये बताशे जो है ये अभी आपके एक मिनट में सूख जाएँगे। और बढ़िया से आपके, आपके कलर के बनाने हैं तो आप इसमें कलर डाल के भी बताशे बना सकते हैं। मैं आपको एक बता रही हूँ, देखो इजीली निकल गया, नीचे घी लगाया था तो इतना इजीली ये थोड़े थोड़े से देखो, ये थोड़े गीले हैं, बस बाकी सारे बताशे एक मिनट में जैसे सारे फिनिश हुए डालना, हमारे बताशे रेडी है। एक तोड़ के बता दिया आपको, ये देखिए। ठीक है, ऐसे ही हमने एक और बार घोल करके तैंतीस बताशे बना लिए। बढ़िया से सब पूजा में लगते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए और बाकी अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। बहुत अच्छा वीडियो है, हर पूजा में, दिवाली में, हर फेस्टिवल में हमको ये काम आता है। Thank you for watching. फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। बाय।